हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब तो जैसे कि आपको पता है आज लाइस की एसिस्टेंट का पेपर जो है हो गया है दो शिर्ट सापकी हो चुकी है तो हम अनलाइज करते हैं आज का वेपर के क्या-क्या आया था उसमें कितने questions थे लेवल क्या था पेपर का लेवल मैं आपको बोलूगी पेपर का लेवल easy to moderate जो है वो बच्चे बता रहे हैं लेकिन मैं अपनी तरफ से जो रिव्यू जिंग वह आपको यही बोलूगी कि पेपर का लेवल easy था ठीक है सारे questions सारी each and every question in your paper was doable सारे के सारे questions जो थे वो doable थे easy थे अब आपको एक चीज जो है आपको ध्यान में रखनी है सबसे पहले जो भी मेरी वीडियो को देख रहा है उसके लिए मैं आपको एक चीज बता दूँ जब आप उपना पेपर को start करेंगे ठीक है पेपर जैसी आपका start हो जाता है आपको पहला section जो है आपका English का खुलेग English section जब आपका timer start हो जाता है आप ready to begin पे click कर देते हैं यह बहुत अच्छी useful information है जो भी इस वीडियो को देख रहा है इसको अच्छा से देख के जाना ठीक है आप जब ready to begin पे click करेंगे तो आपका सबसे पहला session जो है वो English का खुलेगा unseen passage आपका आजाएगा यहां पर आपक and next, save and next का option होता है यहां पर जब तक आप इस tick box पे click नहीं करोगे अपनी language को choose नहीं करोगे या तो English या Hindi जब तक आपका यह जो option है save and next वाला वो freeze रहेगा आप ना तो आगे move करवाओगे ना पीछे move करवाओगे कहने को मतलब है आप first question पे ही अटके रह जाओगे तो जो बच्चे गए थे आज चो shift 1 में थे उन्होंने यह गलती करी है I am sure shift 2 वाले बच्चे ने भी यही गलती करी होगी जो अपना language select नहीं करी तो उनके काफी minutes जो है वो waste हो गए थे invigilators को भी समझनी आ रहा था कि क्यो आगे नहीं बढ़ रहा है save and next क्यो नहीं हो पा रहा तो आपको क्या करना है या tick box में click कर देना है अपना ठीक है तो यह थी आपकी छोटी सी information चलो आप start करते हैं paper के analysis में क्या क्या आयो हो था आपका reasoning का आपकी reasoning में जो है आपकी सबसे पहले 5 questions आयो थे alpha numeric series के alpha numeric series कि इस तरीके की दे रखे थी आपको जैसे 2 5 8 9 10 108 इसमें symbols पी dollar लगा लो 10 K F H 2 1 8 इस तरीके से आपका जो भी है यह दे रखी थी एक series इसमें questions क्या-क्या बने थे which element is ठीक है 7th to the right ठीक है जैसे आपको 7th to the right from the 10th element to the left from the left ठीक है इस तरीके से इस तरीके का question था एक question था आपका which element या फिर which number is 11th to the right ठीक है 11th to the right 11th से पूछा गया था 11th number from the right पूछा गया था या फिर आपका पूछ लिया जाएगा एक में which number is 19th from the left 19th from the left पूछा गया था एक आपका इसमें question बना हुआ था कि if all the vowels are removed if all the vowels are removed from this series अगर सभी के सभी vowels remove हो जाएं तो which number is the 19th from the left या फिर 19th from the right इस तरीके के questions जो आपके बने हुए था अब इसमें क्या था जैसे आपको दे दिया गए a is greater than f is equal to k greater than equal to i greater than equal to g ठीक है एक statement यहा बन गए एक आपको दिया हुआ था जैसे जी less than equal to i is equal to m is equal to n and is equal to a इस तरीके से आपको दो statements दिये हुए थी यहाँ पर conclusion दिये हुए था और आपको बताना था कौन सा सही है और कौन सा follow कर रहा है कौन सा नहीं follow कर रहा हुए फिर आपका syllabus में के तीन questions है three questions में easy था दो questions होते है वो only a few पर बनाता है hope आपको only a few वाला case पता हो मैं एक बाद फिर brush up आपको करा देती हूँ अगर आपको पो लाग जाए only a few chairs are table only a few chairs are table ठीक है इसका मतलब है कुछ ही chairs जो है वो table है मतलब सारी की सारी chairs जो है वो table नहीं हो सकती ठीक है फिर एक था आपका all tables are cap all tables are cap मतलब सभी tables जो है cap है और no cap is no cap is आप लगा लो pen ठीक है pen का relation इस chair से पूछ लिया pen का relation इस table से पूछ लिया cap का relation chair से पूछ लिया जब यह आपका case बनता है only a few chairs are table मतलब कुछ ही chairs जो है वो table है लेकिन जट सारी की सारी table है यह मैं आपको possibility बदा रह Ihnen वो यह chair में आ सकती है ठीक है जा सारी यह पांच 3-digit के 5 questions आया थे, 3-digit वाले, 3-digit वाले किस तरीके से, जैसे आपको कोई भी digit दे गई है, 421, 628, 729, 880, 540, अब इस तरीके से आपको questions दिया गया है, अब आपसे क्या पूचा गया है इसमें, कि left में, जब कि first digit का अगर हम sum कर दें, तो आपका सारी जो number से इसकी first digit का अगर हम sum कर दें, तो answer कितना आएगा, ये पूचा गया था, एक में पूचा गया था, अगर हम first और second digit को interchange कर दें, हर number की first और second digit को interchange कर दें, तो आपका second largest और second highest number कौन सा बनेगा, एक ये पूच लिया गया है, ठीक है, एक आपको बूचा गया है, अगर हम इसी number में से ही सारी digits को ascending order में arrange कर दें, ठीक है, सारी digits को हम अगर इस number के ascending order में arrange कर दें, इनको मतलब कि अगर इसी को आप ascending में arrange करेंगे, तो ये क्या बनेगा, 124 ठीक है, ascending में, इसका क्या बनेगा, 268 तो ऐसे कितने जो हैं आपके numbers हैं जिसमें कोई भी फरक नहीं पड़ा है कोई भी change नहीं आया है वो already मतला ascending order में ही थे इस तरह की का question आपका एक बना था ठीक है एक में आपका फोल दिया गया है कि अगर हम last में one one add कर दें ठीक है even number में जो है odd में minus one कर दें तो आपके जो numbers हैं वो first second largest और highest number कौन सा बनेगा ठीक है एक question था यह इस तरीके के question आपके बने हैं आपके blood three digit में five questions ठीक है फिर आपका blood relation का question blood relation में आपका क्या आया है यह हम discuss करते है blood relation में क्या आया है blood relation में आपको इस तरीके का question दिया हुए M is married to P ठीक है P is father of only two children जो कि J और K K is son-in-law of Q ठीक है Q has only two children D and H ठीक है फिर इसमें Q is married to this H की एक aunt है H की एक aunt बता दी गई इसका relation इनसे बताना है इसका relation इनसे बताने इस तरीके से आपका जो family tree जो है वो बन रहा था ठीक है blood relation आया था easy question था ठीक था तो यह सारे question जो है आपके doable थे फिर आपकी puzzles की बात कर ले थे है puzzles में हमारा क्या क्या आया थे तीन puzzles आपकी आई हुई थी puzzles में देखा जाए तो puzzles काफी easy थी पहली puzzle जो थी आपकी वो थी center face जो थे आपके puzzle आई हुई थी center face जो थे आपके पूसर्कल बना दी गए आठ लोग बैटे हुए थे और वो center की तरफ देख रहे थी ठीक है inside facing थी outside facing नहीं थी inside facing थे सारे के सारे अंदर देख रहे थे बहुत easy puzzle थी यह आपकी अब इसमें आपको ध्यान रखना है अगर 8 लोग बिठाने होते तो इस तरीके से आप डाइग्रम बना लें एक दो तीन चा पांचे साथा इंसाइट face कर रहे थी ठीक है अब आपको पता दो किस तरीके का कुशन था कि h is sitting right to the a ठीक है second to the right of a h is sitting second to the right of a a यहाँ आएगा h यहाँ पर आजाएगा फिर था कि h में h के three position छोड़ के जो है पेठा है f टके तीन फोजिशन छोड़ के आप f को में बठा दीजिए अभी यहां पर कहा पर आएगा 123f के position यहीं रहेगी तो यहां पर आ जाएगा आप यहां पर आ जाएगा और एक आपका था कि इसके राइट में बाठा है, इसमें तरीके साप को यह पजल solve करनी थी, ठीक है? एक puzzle थी यह आपकी, days वाले, days वाले कैसे? Monday, Tuesday, Wednesday,thursday, Friday, Saturday, Sunday, इसतरीके साप के days दे रखे थी आपको इसतरीके से बना लेना है paper में, ठीक है? यह नहीं आप अलग-अलग बनाओ यहीं पर आपको sort कर दिना एक ही में इसमें क्या था आपका जैसे P और Q के बीच में चार लोग बैटें हैं P और Q में आपने 4 लोग बैठे हुआ है P और Q के बीच में Q जो है वो P के नीचे बैठा है तो P के नीचे बैठा है किसी पोजिशन पे और चार लोग बैठे है P और Q के बीच में तो P अगर हम यहां बिठाते हैं 1, 2, 3, 4 तो Q यहां पर आजेगा और Q नीचे बैठा है तो अब्वेसी बात है तो Q नीचे ही आएगा P हमेशे उपर आएगा ठीक है Q जो है वो P से पहले बैठता है तो Tuesday में बैठ गया एक हमने condition ले ली कि P यहां बिठा दिया 1, 2, 3, 4 Q यहां बैठ गया ठीक है फिर आपका था P और S के बीच में एक जने का gap है या फिर दो जने का gap है 2 persons are sitting between P and S तो obviously बात है उपर तो हम बिठा नहीं सकते है S को तो 1, 2, S यहां बैठेगा यहां पर भी उपर हम बिठा नहीं पाएंगे क्योंकि एक ही position खाली है तो S के लिए नीचे ही position बचेगी 1, 2, S यहां आएगा फिर आपका third condition जो दे रखी थी क्योंकि S के उपर जितने लोग है उतने ही लोग G के नीचे है तो S के उपर देख लिए जिए कितने लोग है 1, 2, 3, 3 तो G के नीचे 3 आने चाहिए तो अगर हम G को यहां बिठाते है तो 1, 2, 3 तो बिल्कुल यहां पर बैट सकता है G यहां G बैठेगा S के ओपर देख लीचे कितने 1,2,3,4 तो G के नीचे 4 आने चाहिए तो G यहाँ बैठेगा तो 1,2,3,4 I'm sorry, अगर G के नीचे बैठेगा तो यह वाला condition नहीं बनेगी क्योंकि S के ओपर 4 है तो G के नीचे भी 4 आने चाहिए ठीक है? तो इस तरीके से कोई इस तरीके के कोई equation दी हुई थी कि जितने लोग S के ओपर हैं उतने ही लोग S के नीचे हैं या फिर S का यह दे रखा होगा कि S यहाँ पर बैठा था तब जागे condition जो है satisfy होगी ठीक है? S के ओपर जितने हैं G के नीचे उतने ही लोग है तो इस तरीके से आपको S को यहाँ बिठाना पड़ेगा तब जाके आपकी यह जो पजल है वो solve होगी ओके? Exact यही था question पर मिर को exact question नहीं पाता बर question यही था कि यह इस तरीके की statement जो है वो दी गई थी फिर है आपकी फ्लोर फ्लाट का दिया होगा था फ्लोर बेस पजल लेकिन फ्लोर बेस पजल में क्या था? flat दिया होगा था flat number 1 and flat number 2 ठीक है flat 1 and flat 2 और यहाँ पर floors दिये गए थे floor 1, floor 2, floor 3 इस तरीके से 1, 2, 3 और यह 4, 1, 2, 3, 4 और फिर लोगों को बिठाया होगा था इस में 2 flats दिये गए थे और इस तरीके से लोग बैटे हुए थे, ठीक है, चलिए, अब आपकी ये हो गई है, आपकी reasoning पूरी, 35 questions आपके reasoning के हो गए हैं, आप चलते हैं, maths के पार्ट पे, maths में आपका क्या क्या आया था, देख लेते हैं, कुल में लाके reasoning जो थी, वो बहुत ही easy थी, ठीक है, और सारे के सारे questions जो थे, reasoning के वो doable थे, maths में चलते हैं, अब maths में थे आपके एक line graph का question, line graph का question 5, जो है, इसमें questions वने थे line graph के, line graph के किस तरीके से दे रखे थे, मानलो, 2011 का आपको data दिया हुआ था, ठीक है, A, B, C, D, E की कुछ values दी गई थी, अब आपसे बोला गया था, एक question आपका यह था, अगर A का, A की value 2011, और A की average value 2011, और 12 को मिला के, मानलो, 65 है, ठीक है, average value, तो और A की value मानलो, आपको दे रखे 30, तो क्या हो जाएगर, 30 प्लस, ये 2011 की value 2012 की आपको पता नहीं, प्लस X में, आ आपन में average निकालना है, तो आपन में 2 is equal to 65, ठीक है, आप value कैसे निकालोगे, अगर X की value निकालनी है, तो आपको कैसे निकालोगे, 60 into 2 minus में 30, तो ये आपकी निकल जाएगी X की value, ठीक है, एक question आपका दिया हुआ था, मानलो, C की value आपकी 30 निकली है, और D की value आपकी 40 थी D, तो C, D से कितना कम है, सबसे पहले आप minus कर लीजे 10, कितना कम है D से, तो 10, कितना D से कम है, तो D नीचे आएगा upon 40 into 100, तो ये आजाएगा C, ठीक है, अब आपको एक value दी गई थी, कि मानलो, A कितना percent है E का, A कितना percentage है E का, तो अगर आप, मैं इसी value पे आपको करके बता तो अगर C, पूचा जाएगा, कितना percent है D का, ये नीचे पूचा कितना percent कम है या कितना ज्यादा है, तो that means, कि C की value आएगी आपकी, कितना percent किसका है, D का, तो D नीचे आएगा, into में 100 हो जाएगा, ठीक है, तो ये आपका इस तरीके से, काटपीट के answer आजाएगा, तो ये 9 graph का question बहुत ही easy था, फिर है आपका simplification, simplification के आपके 15 question आया थे, free के number थे, बहुत ही easy questions है, जिनकी calculation speed अच्छी है, वो 15 के 15 attempt कर लेगा, बहुत ही कम time में, फिर आपके number series के 5 questions है, 5 questions कैसे थे, आपको series में आपको नहीं बताऊंगी, मैं आपको बताऊंगी, क्या-क्या logic उसमे में ले लेती हूं, 20, 30, 60, 90, 180, wrong numbers आपका नहीं आएं, सिरफ missing number आएं, ठीक है, first shift में, जैसे एक logic आपका लगा हुआ था, into 2, into 2, into 2, ठीक है, एक logic आपका लगा हुआ था, into 2 plus 1, into 2 plus 1, into 2 plus 1, फिर एक logic लगा हुआ था, into 4.5, into 4, into 3.5, into 3, इस तरीके का logic था, एक का logic था, आपका, into 1, plus में 2, ठीक है, into 2, इस तरीके से आपका logic लगे हुआ था, बहुत easy logic था, जिन्होंने practice करी होगी, वो जल्दी से इस logic को जो है, वो पकड़ लेंगे, multiplication वाले जो है, वो जादा जो है, आपके questions बने हुए थे, फिर आपके arithmetic के questions आए हुए थे, arithmetic के 10 questions आए हुए थे, very easy questions, इसमें क्या-क्या था, आए हुए था, आपका arithmetic में, दो questions जो से आपको ratio proportion के बने थे, ratio proportion में कैसे, एक mixture और allegation का question था, ठीक है, mixture और allegation का question था, mixture का, जैसे कि A is to B, इसमें कोई value दे रखी है, 10 is to 20, इसमें कुछ value एड होई, तो आपकी बन गया ratio 30 is to 40, त कितना था, फिर आपका एक question था, partnership पे, ठीक है, partnership पे, एक आपका CI और SI का question पूचा गया था, एक profit and loss का question पूचा गया था, time and work का एक question पूचा हुआ था, time and work, कि A ने इतने दिन काम किया, B ने इतने दिन काम किया, ठीक है, time and work का question पूचा हुआ था, एक question आपका ages पे आया ह तो यह था आपका math paper English paper जल्दी से discuss कर लेते हैं English paper में आपका क्या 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 हुआ था English paper बहुत इजी था मैं आपको बोलूगे जिसको जो यह इतना easy paper था कि आप एक बर करने के बाद दुबारा से revision भी कर सकते थे अपने paper की एक सब दो बार यह paper इतना easy आया हुआ था English paper में unseen passage आया हुआ था 10 questions unseen passage के थे ठीक है unseen passage के 10 questions है आपके 10 questions में 10 questions में इसमें ही synonym पूछा गया था एक एंटिनीम पूछा गया था एक मिलेंदा ब्लांक पूछा गया था पैसे बहुत इसी तब 10 के 10 questions होने वाले थे spotting the errors में एक आपको पता है sentence यह आ गया होता है a b c d e और आपको find out करना होता है कौन से पार्ट में error है वह पांच questions दिया होता है sentence rearrangement के 5 पांच थे आपके जैसे की 1 2 3 4 5 पांच sentence दिये गए थे आपको बताना था sentence 1 sentence 2 sentence 3 4 और 5 कौन सा है ठीक है फिर आपका correct sentence आपको find करना था यहां पर कुछ sentences दिये होए थे आपको आपको बताना था इसमें कौन सा जो है correct sentence आपका बन रहा है ठीक है या फिर एक option था है इसमें all correct है अगर सारे ही correct है तो all correct पे भी click करना था तो paper was very easy doable था average बच्चा भी paper को अच्छे से attempt करेगा जिसको बहुत knowledge है वो भी उतना ही करेगा बढ़ यहां पर जो matter करेगा वो करेगी speed की बच्चे की speed कितनी है जिसकी speed अच्छी होगी वो paper को निकाल ले जाएगा जिस जो speed कम होगी चाहे वो कितना intelligent होगा वो रह जाएगा ठीक है चलो अब analysis करते हैं दूसरे shift का तब तक के लिए shift 1 वाले आप इसको practice कीजिए जल्दे से take care